So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Future Group के बारे में। और गाइस यहाँ पर Future Group में एक और बड़ी न्यूज़ आ रही है और वही अगर देखा जाए तो साथ ही आज बात होंगी आर पावर के बारे में और साथ ही बात होंगी आर कॉम को लेकर। तो गाइस यहाँ पर रिलायंस पावर और रिलायंस कम्युनिकेशन के बारे में भी हम देखेंगे क्या लेवल्स इसके बन रहे हैं। तो गाइस अगर इन लेवल्स को अगर आप देखोगे तो बिल्कुल एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे आप अच्छा पैसा कमा सकते हो। और गाइस साथ ही हम एक ऐसे शेयर के बारे में बात कर रहे हैं जो फाइव एच टू फोर का बोनस आपको दे रहा है, यानी चार शेयर के ऊपर आपको पाँच शेयर फ्री मिल सकते हैं। तो गाइस ये स्टॉक की कीमत अगर मैं बताऊँ तो सात रुपये का ये सस्ता शेयर है जो आपको यहाँ पर बोनस दे रहा है। और गाइस अगर इन स्टॉक्स में से आपने किसी एक शेयर को भी ख़रीदा हो तो वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। तो गाइस यहाँ पर वीडियो को आगे बढ़ाओ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Future Group के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो Future Group ने हाल ही में, फ्यूचर रिटेल ने, सॉरी, फ्यूचर रिटेल ने हाल ही में एक ऑब्जेक्शन लिया था यहाँ पर। और ऑब्जेक्शन किस पर लिया गया था तो यहाँ पर जो प्रोफेशनल, जो यहाँ पर प्रोफेशनल मिसप्लेस्ड होते हैं, जो रेजोल्यूशन प्रोफेशनल होते हैं जिन्हें हम आरपी के नाम से जानते हैं, और ये क्या करते हैं गाइस, यहाँ पर ये बिल्कुल नज़र रखते हैं कोई सी कंपनी क्या कर रही है, क्या कुछ हो रहा है, तो और बिल्कुल यहाँ पर वो नज़र रख के जाते हैं किसी कंपनी के ऊपर। और जो वो जो सूचनाएं एकत्रित करते हैं, जो सूचनाओं को यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशंस हैं, जो डाटा है, उन्हें कलेक्ट करके जिसने किसी कंपनी के ऊपर अगर केस किया हो तो उस कंपनी को सौंप देते हैं। तो यहाँ पर फ्यूचर रिटेल ने एक यहाँ पर अगर ऑब्जेक्शन लिया है आरपी के ऊपर, और उनका कहना है कि यहाँ पर आप हमारे ऊपर आरपी नहीं बिठा सकते हो। और बैंक ऑफ इंडिया ने इस चीज़ को करारा जवाब दिया है और उन्होंने कहा है कि जो आप ये जो ऑब्जेक्शन ले रहे हो ये किसी भी तरीके से सही नहीं है, ये गलत है। तो यहाँ पर उनकी ओर से ऑब्जेक्शन लिया जा रहा है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर फ्यूचर रिटेल के ऊपर ऑब्जेक्शन लिया गया है और फ्यूचर रिटेल ने कहा भी है कि ये हमारे ऊपर ही ऑब्जेक्शन लिया गया है, किसी दूसरी कंपनी के ऊपर ये ऑब्जेक्शन नहीं लिया गया है। और बिल्कुल जो यहाँ पर जो इनकरेक्ट जो यहाँ पर इंफॉर्मेशंस है वो यहाँ पर दी जा रही है। और यहाँ पर फ्यूचर रिटेल का भी कहना है कि जो हमारे ऊपर है जो ये इंफॉर्मेशंस हैं वो बिल्कुल वो गलत डाटा है, वो गलत इंफॉर्मेशंस है, ऐसी भी बातें उनकी ओर से कही जा रही हैं। तो गाइस आगे देखना होगा कि क्या डिसीजन लिया जाता है, क्या ये चीज़ सही है या फिर ये चीज़ गलत है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें यहाँ पर चल रही हैं, बिल्कुल D I D H S काफ़ी कुछ चीज़ें हैं, एन सी एल टी भी बीच में है।
और एनसीएलटी को ये इंफॉर्मेशन सौंपी जा रही है आरपी की ओर से, तो देखना होगा कि इनमें क्या होता है गाइस। और अब बात करते हैं गाइस यहाँ पर रिलायंस पावर लिमिटेड की, Future Group के Future Retail की बात तो हम कर चुके हैं। अब रिलायंस पावर लिमिटेड की अगर बात करें तो यहाँ पर स्टॉक में क्या चल रहा है, यहाँ पर अगर आप देखोगे रिलायंस पावर लिमिटेड यहाँ पर ग्यारह रुपये पिचासी पैसे के लेवल पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। लास्ट ट्रेडिंग सीजन चौबीस जून की बात मैं कर रहा हूँ। और वही अगर देखा जाए तो गाइस कहीं ना कहीं स्टॉक पॉजिटिव भी नज़र आया है। स्टॉक में अगर बढ़त की बात कर ले तो यहाँ पर 25 पैसे तक की एक अच्छी बढ़त है, टू पॉइंट सिक्सटीन परसेंट के हिसाब से ये स्टॉक बढ़ा है। बात कर ले अगर इसके मार्केट कैप की तो four point zero four thousand crore का इसका मार्केट कैप है। और मार्केट कैप के हिसाब से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आने वाला ये शेयर है। और गाइज वही अगर बात कर लें फिफ्टी टू वीक्स का हाई इसका क्या कहता है तो उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे तक का इसका हाई है, नौ रुपये बीस पैसे तक का लो है, तो बिल्कुल उन्नीस रुपये तक जाने की कोशिश करेगा। तो गाइस केस है तो यहाँ पर इसके लेवल्स को हम समझे उससे पहले आप यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी देख लो। स्टॉक को लेकर जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। 83% जो लोग हैं वो बिल्कुल बाय करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं गाइस। साथ ही जो 17% लोग हैं यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं, बट यहाँ पर जो आंकड़े हैं वो बायर्स यहाँ पर ज़्यादा है क्योंकि लेवल्स ही यहाँ पर तगड़े बन रहे हैं। और लेवल्स को अगर आप देखोगे तो बिल्कुल शानदार रिटर्न यहाँ पर हमें मिलने वाले हैं रिलायंस पावर में। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो क्या लेवल्स आपको दिख रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर तगड़े लेवल्स हैं। और जो उन्नीस रुपये के ऊपर का जो टारगेट यहाँ पर नज़र आ रहा है, जो इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है, वही हमारा टारगेट रहने वाला है। यहाँ पर आप बिल्कुल ऑलमोस्ट बीस रुपये के आसपास भी ये टारगेट जा सकता है। बस आपको कुछ पैटर्न्स का वेट करना होगा, यहाँ पर क्या लेवल्स हैं उन्हें हम समझ लेते हैं। यहाँ पर स्टॉक बिल्कुल ऊपर की ओर गया, यहाँ पर स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस लिया, फिर स्टॉक नीचे आया, सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस, फिर सपोर्ट, फिर रेजिस्टेंस, फिर सपोर्ट। तो गाइज़ यहाँ पर काफ़ी टाइम से अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें इस शेयर में देखने को मिल रहे हैं और जिस जिस जगहों पे इसने सपोर्ट लिया है बिल्कुल एक तगड़े हाई इसने लगाए हैं, तो यहाँ पर भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि हाई लगे। तो गाइज़ हाई तो लगना ही चाहिए, उससे साथ साथ अगर यहाँ पर इस लेवल पे ब्रेकआउट अगर हमें मिल जाता है तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा उछाल हमें इस शेयर में देखने को मिल सकता है। हम वेट कर रहे हैं एक ब्रेकआउट का, तो यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो उन्नीस रुपये का टारगेट यहाँ पर ईजी तरीके से अचीव हो सकता है गाइस। तो बेका गाइस यहाँ पर अगर बात करें तो 25% अपने फूड यहाँ पर जो आपका कैपिटल है वो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी एक सपोर्ट ले रहा है। इस जगह पे अपना 25% आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ब्रेकआउट के टाइम और 25 इन्वेस्ट करो, रिटेल सस्टेन करता है तो और 50% यूज़ करो। इस तरीके से 100% कैपिटल का आप इसमें यूज़ भी कर सकते हो और तगड़ा प्रॉफिट ऊपर आप कमा भी सकते हो गाइस। वही अब बात करते थे, कर लेते हैं रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड की। तो रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड में भी तगड़े लेवल्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दो रुपये पैंतीस पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। एक अच्छे मोमेंटम के साथ इसने क्लोजिंग दी थी four point forty four percent के हिसाब से स्टॉक यहाँ पर बढ़ा था। यहाँ पर अगर बात करें मार्केट कैप तो कहीं ना कहीं मार्केट कैप रेड्यूस होता है, कभी बढ़ता है तो काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम इसमें भी है। Six hundred and thirty eight point eighty crore के आसपास का मार्केट कैप है इसका। और गाइस वही अगर बात कर ले, इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई पाँच रुपये जीरो पाँच पैसे का है और लो की अगर बात कर ले तो दो रुपये दस पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। लेवल्स हम देख लेते हैं तो लेवल्स शानदार दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से स्टॉक नीचे क्यों रहा है, यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट लिए, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर गया, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम इस शेयर में आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं इस लेवल पे शेयर सपोर्ट लेता हुआ नजर आ जाएगा और यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो पाँच रुपये का टारगेट जो है अचीव हो सकता है। यानी अगर आप दो हज़ार इन्वेस्ट करते हो तो आपका पैसा बिल्कुल यहाँ पर डबल हो सकता है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड में अगर देखो तो गाइस वेट करना है और उसी स्ट्रैटेजी का आपको यहाँ पर यूज़ करना है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर जब सपोर्ट लेता है तो सपोर्ट की जगह ट्वेंटी फाइव परसेंट आप इन्वेस्ट करो, ब्रेकआउट जब मिलता है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आप इन्वेस्ट कर सकते हो और जैसे ही ये सस्टेन करना आता है और अपना फिफ्टी परसेंट आप कैपिटल का यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आपका हंड्रेड परसेंट जो कैपिटल है उसका आप यूज़ कर सकते हो और अच्छा प्रॉफिट भी आपको मिल जाएगा। सो गाइस जो हमारा जो बोनस शेयर है उसका नाम है Swati Vinayak art heritage and corporation limited. और यहाँ पर अगर बात कर ले तो Swati Vinayak art heritage and corporation limited में सात रुपये पंद्रह पैसे के लेवल पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। चौबीस जून की मैं बात कर रहा हूँ और जीरो पॉइंट पंद्रह पैसे तक स्टॉक में एक अच्छी बढ़त भी हमें देखने को मिली। टू पॉइंट फोर्टीन परसेंट के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है सो वही अगर बात करें मार्केट कैप अट्ठाईस पॉइंट छत्तीस करोड़ का है, स्मॉल कैप कैटेगरी का शेयर है। वही अगर बात करें तो यहाँ पर शानदार स्टॉक बोनस दे रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर बोनस के अनाउंसमेंट की बात कर ले तो तीस मई दो हज़ार बाईस को अनाउंसमेंट इनकी ओर से की गई थी बोनस के लिए और एक जुलाई दो हज़ार बाईस को यहाँ पर एक्स बोनस डेट भी आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर अगर बात करें बोनस की तो फाइव एच टू फोर का यहाँ पर बोनस इन्होंने अनाउंस में अनाउंस किया है। अगर आपके पास चार शेयर है इसके तो आपको बिल्कुल पाँच शेयर उसके ऊपर फ्री मिलने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर बिल्कुल हमने काफ़ी कुछ बातें कर ली इन शेयर्स के बारे में। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.